नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस चैनल पर। तो friends, आज के video में हम best and latest kitchen wall tiles के डिज़ाइंस देख रहे हैं। आप देख सकते हैं इसमें जो भी डिज़ाइंस है वो लेटेस्ट डिज़ाइंस है और जो इसमें tiles लगाई हुई है वो सिरेमिक tiles है। तो friends, हम इस video में ये जानेंगे कि सिरेमिक tiles लगाने के क्या फ़ायदे हैं और उसके लिए आपको कितना खर्चा आने वाला है और कौन सा साइज़ का tiles आपको लेना है, ये सभी जानेंगे इस video के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि सिरेमिक tiles किसे कहते हैं। हम इसे एक सिंपल भाषा में समझे तो मिट्टी और पानी के कॉम्बिनेशन से बनी हुई tile को हम सिरेमिक tile कहते हैं। और जो दूसरी tile जो आती है विट्रीफाइड tile, वो पत्थर की बनी हुई होती है, लेकिन ज़्यादातर जो है वो सिरेमिक tiles इस्तेमाल होती है किचन के दीवारों के लिए। वो ज़्यादा पॉपुलर है और उसमें आपको क्योंकि ज़्यादा ऑप्शंस भी देखने मिलते हैं डिज़ाइंस के, क्योंकि किचन की दीवारों में जो गैस, गर्म तेल की जो भाप, इन सब से दीवारों ज़्यादा गर्म हो जाते हैं और गंदे हाथों से भी ख़राब होती है। इसलिए दीवारों को सुरक्षित रखने के लिए आपको tiles लगाना बहुत ज़रूरी है। kitchen wall tiles में आपको सभी साइज़ देखने मिलती है, जैसे कि आठ बाई बारह, दस बाई पंद्रह, बारह बाई अठारह, बारह बाई चौबीस, सभी साइज़ में आपको पैटर्न kitchen wall tiles मिलती है। तो आप देख सकते हैं friends, इसमें एक से एक बढ़िया डिज़ाइन है। आपको कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। तो friends, यदि हम tiles लगाने के लिए आपको टोटल कितना खर्चा आने वाला है, तो सबसे पहले हम एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। अगर यदि आपको हमको छः बाय दस के दीवार पर लगाना है, यानी कि छः फीट चौड़ा दस फीट लंबाई, तो इसका जो टोटल होगा वो साठ स्क्वायर फीट होगा। और हम जब भी tiles लगाते हैं वो डेढ़ फीट का जो है मोस्टली कॉमन यूज़ होता है किचन के tiles. तो यदि आप साठ स्क्वायर फीट डिवाइड बाय डेढ़ फीट आप करेंगे स्क्वायर फीट, तो इसको लगभग आपको चालीस tiles लगेंगे। इसका मतलब है आपको लगभग सात बॉक्स लगेंगे, जैसे कि एक बॉक्स में जो है टोटल छः tiles आते हैं। तो इस तरह से आपको सात बॉक्स लेनी होगी, यानी कि इस जो एक बॉक्स का जो रेट है वो लगभग तीन सौ रुपये पर बॉक्स चल रही है। तो अगर यदि आप सात बॉक्स लेते हैं तो ये आपको लगभग इक्कीस सौ के आसपास आपको सात बॉक्स के टोटल खर्चा होगी। और फिर इसमें आपको जो है मटेरियल्स के और लेबर का रेट भी ऐड करना होगा। जैसे कि अगर हम tiles लगाते हैं उसके लिए हमें सीमेंट बहुत ज़रूरी होती है, तो साठ स्क्वायर फीट की दीवारों पर लगाने के लिए आपको लगभग दो गोनी ज़रूर लगेगी। तो एक गोनी जो रेट आती है वो लगभग साढ़े चार सौ रुपये एक गोनी है, तो आपको नौ सौ रुपये उसका सीमेंट की आपको दो गोनी की लगेगी, यानी तीन हज़ार रुपये इसका होगा।
और जो लेबर रेट आता है वो पर स्क्वायर फीट आपसे बीस रुपये, जहाँ हम रहते हैं वहाँ पे बीस रुपये पर स्क्वायर फीट चार्ज है। यानी अगर साठ स्क्वायर फीट पे आप लगा रहे हो तो इसका सिक्स इंटू ट्वेंटी, तो ये लगभग बारह सौ रुपये आपको लेबर रेट कॉस्ट जाएगी। तो मतलब इक्कीस सौ रुपये आपका tiles का खर्चा, नौ सौ रुपये आपका सीमेंट का, मतलब तीन हज़ार प्लस लेबर रेट जो है वो बारह सौ रुपये, मतलब चार हज़ार दो सौ रुपये जो है आपको टोटल खर्चा आने वाली है साठ स्क्वायर फीट की दीवार पे लगाने के लिए। तो फ्रेंड्स सिरम आप देख सकते हैं इसमें एक से एक लेटेस्ट डिज़ाइंस के साथ है। सिरेमिक tiles जो आती है वो पानी को ऑब्जर्व कर लेती है। और आपने ये देखा होगा जब भी हम दीवारों पर tiles लगाते हैं तो सबसे पहले हम tiles को पानी में, क्योंकि उसे जितना पानी ऑब्जर्व करना है वो कर लेती है, ताकि जब भी हम tiles के ऊपर सीमेंट लगाकर दीवार पर लगाए तो एकदम अच्छी से सेट हो जाए और एकदम मजबूती से पकड़ ले, इसलिए हम इसे पानी में पंद्रह से बीस मिनट भिगो कर रखते हैं। और फ्रेंड्स जब भी आप किचन के दीवारों पर tiles लगाते हो तो पहले जो है वो ये चेक करना कि वाटरप्रूफ tiles है या नहीं, क्योंकि आजकल जो है दो टाइप्स के tiles आते हैं, एक वाटरप्रूफ और एक सादा वाला। और आप नॉर्मल tiles लेते हैं विदाउट वाटरप्रूफ के, तो उसमें जैसा कि अगर कुछ दीवारों पे नमी होगी या तो जल्दी से वो पानी लीकेज होना चालू होगा और आपका दीवार भी ख़राब होगी और tiles में भी धीरे धीरे क्रैक होने चालू होंगे। अब वाटरप्रूफ वाले लेंगे तो वो सबसे बेस्ट है। और जो मैंने रेट बताया वो तीन सौ रुपये वो है वाटरप्रूफ वाले ही tiles है। और जब भी आप दीवार दीवार पर tiles लगाते हैं या कुछ आपको किसी ठेकेदार को आप कॉन्ट्रैक्ट देते हो tiles लगाने की, तो आप पहले दो तीन ठेकेदारों से आप कोट रेट पूछ के रखिए, ताकि आपको एक आइडिया मिल सके कि कितना खर्चा आने वाला है tiles लगाने का और आपको उसमें कौन से tiles यूज़ करने वाले हैं। और एक सबसे अच्छा बेस्ट ऑप्शन मैं बोलता हूँ, आप खुद tiles जाके परचेज़ कीजिए मार्केट में। आप कॉन्ट्रैक्टर को सिर्फ लेबर मांगिए, ताकि जो है आपको आपके हिसाब से आप tiles लेकर आके लगा मतलब जो है सिलेक्ट कर सकते हो। उसमें ये बेनिफिट होगा कि जब भी आप खुद जाके tiles लेते हो तो आपके पसंद के हिसाब से आप परचेज़ करोगे। दूसरा ये बेनिफिट है क्वालिटी भी आप अच्छे लोगे। तीसरा ये है आपके पैसे भी बचेंगे, क्योंकि हम डायरेक्ट ठेकेदार को अगर विद मटेरियल्स के साथ काम देते हैं तो कई बार ये होता है जो कई कई ठेकेदार जो है वो आपको सस्ते क्वालिटी के tiles लेके आते हैं, प्लस आपको रेट भी ज़्यादा बोलते हैं, तो उसमें आपका दोनों नुकसान है, आपके tiles भी आपको क्वालिटी अच्छी नहीं मिलेगी और आपके पैसे भी ज़्यादा खर्चे होंगे। तो आप जब खुद जाके tiles लेते हो तो आपको कलर्स ऑप्शन भी आप खुद सेलेक्ट कर सकते हो, प्लस आपके पैसे पैसे भी बचेंगे और अच्छी क्वालिटी के भी मिलेंगे। तो आप, मेरा तो यही सजेशन है, आप जब भी किचन में tiles लगाते हो तो आप खुद जाके tiles लीजिए।
और कुछ इस तरह के कोई क्वेरीज है आपको tiles के रिगार्डिंग तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, या मेरे कॉन्टैक्ट आईडी मैंने मेल पे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप मुझे वहाँ से भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, मेरे वीडियोस आपको पसंद आती है तो लाइक शेयर ज़रूर करें, क्योंकि मैं इस चैनल पर रेगुलरली इंटीरियर से संबंधित जैसे कि living room, bedroom, kitchen, bathroom और कई सारे इंटीरियर से संबंधित अपलोड करते रहता हूँ। और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। Thank you, धन्यवाद।